दोस्तों, सुकन्या समृद्धि योजना में सरकार ने कुछ बड़े बदलाव लागू किए हैं, नए नियम जारी किए गए हैं सुकन्या समृद्धि योजना को लेकर। अब अगर आप इस योजना में निवेश करना चाहते हैं या आप पहले से इस योजना से जुड़े हुए हैं तो इन नए नियमों और अहम बदलावों को जरूर जान लें। 5 बड़े बदलाव हैं सुकन्या समृद्धि योजना से संबंधित। आपको पता होगा इस योजना में 21 साल तक की उम्र में आपकी बेटी के लिए जो आप अकाउंट खुलवाते हो उसमें लाखों रुपए जमा हो जाते हैं। आइए जानते हैं कि आखिर इसके नियमों में क्या बड़ा बदलाव हुआ है। सुकन्या समृद्धि खाता रखने वालों के लिए खुशखबरी है, सरकार ने खास ऐलान किया है, बेटियों को 15 लाख रुपए तक का फायदा मिलेगा। 5 बड़े बदलाव अगली बार सुकन्या समृद्धि योजना में पैसा जमा कराने से पहले आप जान लें। दरअसल आपको पता होगा बेटियों का भविष्य सुरक्षित करने के लिए सुकन्या समृद्धि योजना में निवेश करना एक बेहतर विकल्प माना जाता है, राइट? क्योंकि बेटियों की उच्च शिक्षा जब बड़ी हो जाती है तो शादी आदि के लिए इस योजना में निवेश करके आप अच्छा खासा फंड इकट्ठा कर सकते हैं। अब मोदी सरकार ने सुकन्या समृद्धि योजना में निवेश की इस योजना से ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ने के लिए इसमें कई अहम बदलाव किए हैं जो आपके लिए जानना जरूरी है। क्या क्या बदलाव हुए हैं, जिनमें पहला आप देख सकते हैं, सुकन्या समृद्धि योजना में निवेश करने वाले मां बाप को पहले 2 बेटियों के खाते पर ही इनकम टैक्स से छूट मिलती थी। मतलब जैसे 80C 80D वगैरह में हमें इनकम टैक्स छूट मिलती है ना, वो छूट पहले 2 बेटियों के लिए ही थी, लेकिन अब इसमें बदलाव करके सरकार ने तीसरी बेटी के लिए भी ITR में छूट लागू कर दी है। अगर आप तीसरी बेटी के लिए भी सुकन्या समृद्धि योजना खाता खुलवाते हैं और उसमें निवेश करते हैं तो उसका भी इनकम टैक्स छूट का लाभ आपको मिलेगा। यह उन लोगों के लिए बड़ी राहत की बात है जिन्हें पहली बेटी होने के बाद दूसरी बार 2 जुड़वा बेटियां हो जाती हैं या जिनके घर में ऑलरेडी 3 लड़कियां हैं तो उनको ये एक्स्ट्रा फायदा मिलेगा, है ना। अच्छा, इसके अलावा दूसरा नया नियम अपडेट देखिए आप। इसी तरह से खाताधारक बेटी पहले 10 साल की उम्र के बाद से ही अपने अकाउंट को खुद से संचालित कर सकती थी, लेकिन इसकी उम्र को सरकार ने बढ़ाकर 18 साल कर दिया। अब बेटी के नाम पर जो आपने सुकन्या समृद्धि खाता खुलवा रखा ना, उसका एक्सेस खुद बेटी 18 साल के बाद ही कर पाएगी। बेटी के माँ बाप या अभिभावक ही उसके 18 साल पूरे होने के तहत अपने अकाउंट को ऑपरेट कर सकेंगे। मतलब 18 साल तक जो बेटी का खाता है वो माँ बाप अभिभावक के हाथ में रहेगा, 18 साल बाद बेटी खुद उसको ऑपरेट कर पाएगी। पहले इसकी उम्र 10 साल ही थी, है ना। अच्छा, पहले ये नियम था दोस्तों कि अगर कम से कम 250 रुपए हर साल इस अकाउंट में जमा नहीं किया जाता था तो अकाउंट डिफॉल्ट हो जाता था, यानी कि अकाउंट ऐसे डीएक्टिवेट हो जाता था। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। मैच्योरिटी तक जमा की गई जितनी भी राशि होगी उस पर ब्याज दिया जाएगा और आपका अकाउंट डीएक्टिवेट या डिफॉल्ट कभी नहीं होगा। एक और नियम देखिए, मैच्योरिटी से पहले ही बेटी के गुजर जाने या उसका पता बदलने पर इस योजना का खाता बंद किया जा सकता था, लेकिन अब अगर बेटी को कोई जानलेवा बीमारी हो जाए तो भी खाता बंद करवाया जा सकता है। यदि अभिभावक गुजर जाए तो भी खाता पहले बंद कराया जा सकता है। तो ये कुछ न्यू रूल्स एंड रेगुलेशंस के बदलाव किए गए हैं। जानकारी के लिए बता दूं, सुकन्या समृद्धि योजना में अभी 7.6% सालाना ब्याज मिलता है। पोस्ट ऑफिस या बैंक में इस योजना का खाता खुलवाया जा सकता है। इसमें निवेश करने वालों को सालाना 1.5 लाख रुपए तक की इनकम टैक्स छूट भी मिलती है, है ना। तो ये सुकन्या समृद्धि योजना से संबंधित कुछ नए नियम, न्यू रूल्स एंड रेगुलेशंस के अपडेट आपको जरूर जानने मिले होंगे। ये योजना क्या है दोस्तों, इसमें आप कैसे जुड़ सकते हैं, कैसे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, कहां से फॉर्म भरना है, इसके बारे में डिटेल्ड वीडियो मैंने आपको DLS news के ऊपर ऑलरेडी बता रखा है। तो अगर आप जानना चाहते हैं तो उस वीडियो को चेक कर लीजिएगा। बाकी मैं आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन बता दूं, आप अपने नजदीकी किसी भी बैंक ब्रांच में जाकर के बैंक वाले को बोल दीजिए कि मुझे सुकन्या समृद्धि योजना में खाता खोलना है, आपको वो फॉर्म दे देगा। या आपके आसपास नजदीकी कोई पोस्ट ऑफिस है तो वहां से भी आप इस योजना से खाता खुलवा सकते हैं। ओके, वहां जाओगे आप ब्रांच में तो आपको सारा समझा देंगे, ऐसा कोई ज्यादा दिमाग पर लोड डालने की जरूरत नहीं है। उम्मीद है ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन A to Z कांच की तरह क्लियर मैंने आपको बताने की कोशिश की और आपको समझ भी आई होगी। और भी आपके मन में कोई सवाल या जवाब है तो कमेंट करके पूछिएगा, मैं रिप्लाई करने की जरूर कोशिश करूंगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना और हमारे चैनल DLS news को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी जरूर दबा देना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।